Hello Friends, स्वागत करता हूं आप सभी का मैं अपने यूट्यूब चैनल में। बिहार स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत भर्ती 2021 के लिए आप लोग से आवेदन लिया गया था, जिसमें कि डेटा एंट्री ऑपरेटर और बहुत सारे पदों पर नियुक्ति हुई थी, यानी कि बहाली के लिए आवेदन लिया गया था, जो कि बिहार के लगभग सभी ज़िलों से ये आवेदन लिया गया था, अपने अपने ज़िलों से ये वैकेंसी आई थी। तो यहाँ पर फ़िलहाल सभी ज़िलों में बहाली पर रोक लगा दी गई है। बहाली में अनियमितता का आरोप लगाया गया है। तो इसकी इसकी पूरी अपडेट क्या है, क्या आप लोगों ने भी फॉर्म भरा है? फॉर्म भरा है तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिए। क्या है आगे, क्या ये बहाली रद्द हो सकती है, क्या इस पर जो लोगों ने फॉर्म भरा है उसका नियुक्ति हो सकती है कि वो रद्द हो जाएगा, यानी कि पूरी अपडेट आपको हम देंगे क्यों इसको रद्द किया गया है, सब कुछ। अगर आपने फॉर्म भरा है, सभी ज़िलों से ये वैकेंसी आई थी, तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर जो है अलग अलग न्यूज़पेपर में यहाँ पर अलग अलग अपडेट आई हुई है। तो मैंने यहाँ पर दो पेपर से अपडेट लिया है, तो मैं आपको यहाँ पर दोनों का अपडेट दिखाऊंगा अभी। और ये दो तीन दिन पहले का अपडेट है। तो यहाँ देखिए, तीन माह के लिए 780 पदों पर की गई बहाली तीन दिन में दूसरी बार रद्द किया गया है। जी हाँ फ्रेंड्स, 780 पदों पर बहाली कर दी गई है और तीन दिन के अंतर्गत दूसरी बार इसको रद्द किया गया है। ये आपको मुजफ्फरपुर का अपडेट दिया गया है। फिलहाल प्रदेश यानी कि बिहार के सभी ज़िलों में बहाली पर रोक लगा दी गई है। स्वास्थ्य विभाग ने तीन महीने के लिए मानदेय पर 780 पदों पर की गई बहाली को रद्द कर दिया है, यानी कि पूरी तरह से निरस्त कर दिया गया है। आगे कोई चांस नहीं है बहाली का। और तीन दिनों के दौरान दूसरी बार बहाली को रद्द किया गया है। और विभाग ने माना कि कोविड महामारी नियंत्रण के लिए मानव बल की नियुक्ति में सिविल सर्जन ने अनियमितता बरती है और जिले के डीएम ने सिविल सर्जन से 48 घंटे के अंदर में स्पष्टीकरण देने का निर्देश दिया है, जिसमें कि बहाली के अंतर्गत सिविल सर्जन कार्यालय द्वारा डेटा एंट्री ऑपरेटर एवं अन्य स्वास्थ्य कर्मियों को दैनिक आधार पर रखने में नियमों व मानकों का शत प्रतिशत पालन नहीं किया गया, इसीलिए यहाँ पर जो है सभी को निरस्त कर दिया गया है बहाली को। और फिलहाल सी सभी सीएस व मेडिकल कॉलेज के प्राचार्य और अधीक्षक को पत्र भेजकर कहा है कि आउटसोर्सिंग के माध्यम से मानव बल की अब नियुक्ति नहीं की जाए। मैं तो शुरू से इसके खिलाफ हूँ। पहले तो परमानेंट जॉब था भारत में, फिर धीरे धीरे कॉन्ट्रैक्ट यानी कि अनुबंध पे आया, जिसको कि बोलते हैं संविदा भी बोलते हैं। और अब जो है संविदा पर भी नहीं होगे, अब जो है आउटसोर्सिंग यानी कि कंपनी को पूरा ठेका दे दिया जाता है, जो कि बिल्कुल गलत है। क्या आप लोग इसके खिलाफ हैं? बिल्कुल कमेंट करके आप लोग भी अपना राय इस वीडियो में ज़रूर दीजिएगा कि आउटसोर्सिंग और अनुबंध दोनों को हटाना चाहिए, बहाली सिर्फ होना चाहिए परमानेंट पे, क्योंकि आदमी सेम काम करता है लेकिन सैलरी कम दिया जाता है और काम भी अधिक लिया जाता है और हमेशा टेंशन बना रहता है कि कब निकाल दिया जाए। तो इस पर कमेंट जरूर कीजिएगा आप लोग। तीन दिन में तीन बार निकाला आदेश, यानी कि सोलह जून को डीएम ने डीडीसी की रिपोर्ट के आधार पर बहाली रद्द करने का आदेश निकाला और 18 जून को सदर अस्पताल गेट पर बहाल होने वाले एएनएम सहित अन्य ने बवाल किया, जिस पर सीएस ने 27 जुलाई तक मानव बल की सेवा बहाल करने का पत्र किया जारी। उसके बाद फिर 19 जून को स्वास्थ्य विभाग ने डीएम की रिपोर्ट के आधार पर बहाली की रद्द और सीएस से मांगा स्पष्टीकरण। ठीक है, तो यहाँ पर एक पहला अपडेट था। दूसरा अपडेट दिखाते हैं। दूसरा अपडेट लगभग सेम है, ये भी आपको मुजफ्फरपुर का ही है कि स्वास्थ्य विभाग में 780 लोगों की संविदा पर हुई बहाली निरस्त, यानी कि बहाली हो चुकी थी, काम भी कर रहे थे, वो निरस्त हो चुकी है। सेम अपडेट है यहाँ पर। इसको आप लोग अगर दोनों को कटिंग को पढ़ना चाहते हैं तो मेरा टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन है तो पढ़ लीजिए, नहीं है तो उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जाके ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पर आपको जॉब्स के अपडेट और इस तरह के अपडेट मिलते रहेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट का कोई भी गलती नहीं है, फॉर्म निकला, उन लोगों ने भरा, लेकिन सरकार ने नियम को ताक पर रखकर इसको बहाली किया और यहाँ पर सरकार ने ही इसको निरस्त कर दिया। तो यहाँ पर स्टूडेंट का कोई गलती नहीं है, वो तो फॉर्म निकला भर दिया, हर जगह ऐसा ही हो रहा है। तो आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि ये जो हो रहा है गलत हो रहा है कि सही हो रहा है। सबसे पहली बात तो संविदा और आउटसोर्सिंग में बहाली होनी ही नहीं चाहिए, सिर्फ परमानेंट पर। तो कमेंट जरूर कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और अभी तक चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आगे भी अपडेट मिलते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.